Hello everyone, very good morning to all of you. Welcome to Prepp IAS. Prepp IAS पे आपका स्वागत है। मैं सिद्धार्थ कुमार आपका गाइड और मेंटर इस प्लेटफॉर्म पे आपको आज के जो Daily targets है दे रहा हूँ। और इससे पहले मैं आपको फटाफट Daily targets दूं। कुछ लोग हैं जो अभी शुरू कर रहे हैं या जिनका बैकलॉग है, इसके लिए मैंने पहले ही बता रखा है। बैकलॉग हो, अभी शुरू कर रहे हो आप, जो अभी शुरू कर रहे हैं वो चाहे तो फर्स्ट लेक्चर से भी शुरू कर सकते हैं। फर्स्ट वाला जो है इसमें डे वन है, वहां से आप Daily guidance शुरू कर सकते हो। अभी भी आपके पास टाइम है। शुरुआत के जो लेक्चर्स मैंने कवर किए थे एक हफ्ते का, वो बहुत जल्दी जल्दी आप कवर कर सकते हो, ठीक है। और जो लोगों का बैकलॉग है वो या तो एक्स्ट्रा टाइम दे दे डे में बैकलॉग कवर करने के लिए, या एक दो दिन, एक दिन ले लें गैप, उसमें आपकी पूरा बैकलॉग खत्म करना है, ठीक है, एक या दो दिन इस तरीके से कर सकते हैं। तो अगेन एक कोट आपके लिए है, push harder than yesterday if you want a different tomorrow. तो अगर आपको चाहिए कि टुमारो जो आपका हो, जो आपका फ्यूचर हो, उसमें डिफरेंट हो अभी से, राइट, जो आपका गोल है आप वो अचीव कर लो, right, you that you be a civil servant, आप टॉप रैंक्स में आओ, राइट। तो आपको हर दिन जो है, अगले दिन जो है पिछले दिन से बेटर करना पड़ेगा in terms of hard work, right. तो जैसे पहले आप छह घंटा पढ़ रहे हो, सात आठ घंटा पढ़ रहे हो, थोड़ा बहुत ज्यादा पढ़ो, या फिर ज्यादा नहीं पढ़ सकते तो वो आठ घंटे में पढ़ने की इफिशियंसी बढ़ाओ, बट कुछ ना कुछ जो ज्यादा मेहनत करो, कुछ ना कुछ बेटर करो पिछले दिन से, राइट। कोशिश ये रखो, ठीक है। I know रोज कुछ ना कुछ बेटर करना पॉसिबल नहीं, बट अगेन कोशिश रखोगे तो रोज तो हफ्ते में थोड़ा बहुत तो बेटर इंप्रूवमेंट होता रहेगा, और जितना इंप्रूवमेंट करते रहोगे कॉन्टिन्यूस, उतनी जल्दी आपकी preparation और उतनी बेटर preparation होती रहेगी, और उतना ज्यादा आपका चांसेस ऑफ सक्सेस इस एग्जाम में बढ़ जाएगा। अब देखो ये क्वेश्चंस मैंने आपको दिए थे, एक क्वेश्चन आज आप फिर से उठा लेना इनमें से और प्लीज उसको करने की कोशिश करना, ठीक है। This is very important, okay. और सिमिलर वे में ये Previous Year Question मैंने आपको Mains के दिखा दिए, आप Prelims के Previous Year Question उठाना जितना पार्ट आपने पढ़ लिया है उससे, ठीक है। दूसरी चीज सिमिलर, अब एसेंशियल टारगेट आपका सब्जेक्ट और करंट अफेयर्स, इसमें यहाँ पे एक चीज हमने ऐड कर दी अब मैगजीन, अब हमने मैगजीन भी शुरू कर दी। देखो धीरे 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 जो है आपके उसमें चीजें ऐड कर रहे हैं, राइट। एक साथ में अगर पहले दिन में ही आपको बोल देता आप ये भी पढ़ लो, ये भी पढ़ लो, ये भी पढ़ लो, that would have been easy for me, but again आपको एक साथ वो सब कुछ पढ़ना मुश्किल हो जाता। पर धीरे धीरे जब आप इंक्रीज करते रहते हो, राइट, बात वही होगी कि आप ग्रेजुअल प्रोग्रेस करो, ठीक है। एक बार में कि आप सब कुछ कर लो वो पॉसिबल नहीं होता। अगर आप वो करने भी जाओगे, सोचो कि मैं सब कुछ कर लूं एक साथ, तो उस केस में क्या होगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, ये नहीं होगी, और अगर आप कर नहीं पाओगे तो आपका इंटरेस्ट लूज हो जाए। इसलिए कोई भी चीज आप जैसे अपनी preparation में कुछ भी चीज बेटर करना चाहते हो तो आप धीरे धीरे ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट्स करते रहो, राइट, रादर देन ये सोचने की कि आज मैं चार घंटा पढ़ा, पांच घंटा पढ़ा तो अगले दिन मैं दस घंटा पढ़ लूंगा। तो इससे अच्छा आज आप पांच घंटे पढ़े, अगले दिन कोशिश करो आप पांच, साढ़े पांच घंटे, छह घंटे पढ़ो, ठीक है। उसके अगले दिन ऐसे धीरे धीरे बढ़ाओ, ठीक है।
अगला जो आपका क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी से इस बार कुछ नहीं पढ़ना आपने, होपफुली आपने ये एग्जीक्यूटिव वाला चैप्टर पढ़ के खत्म कर दिया होगा, राइट। अब आपको क्या पढ़ना है, अब आपको पढ़ने हैं पाँच चैप्टर। अब आपको लग रहा होगा कि एक दिन में पाँच चैप्टर कैसे पढ़े, तो मैं बताता हूँ आपको कौन से पढ़ने और कैसे पढ़ने और कैसे पढ़ा जा सकता है, ठीक है। पहले कौन से पाँच चैप्टर पढ़ने वो ये देख लो। Vice president, prime minister, central council of ministers, chief minister और स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। अब आप बोलोगे ये तो बहुत सारा है, अब मेरे को बताने दो आपको पहले। ये जो देखोगे ना, ये प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की, चीफ मिनिस्टर वाले चैप्टर की लैंग्वेज आप उठा के देखना, दोनों चैप्टर को कंपेयर करना, ऑलमोस्ट सारी चीजें सिमिलर है, बस चीफ मिनिस्टर में कुछ स्पेसिफिक डिफरेंसेस हैं, बस वही डिफरेंसेस पे आपको फोकस करना है पड़ता है। सेम केस है इसका कि स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पूरा चैप्टर है ना, literally language is the same, language literally same है उसकी, ठीक है, बस कुछ स्पेसिफिक चीजें जो डिफरेंट है उन्हीं पे आपको ध्यान देना है, उन्हीं चीजों को हाईलाइट और अंडरलाइन करना है इन दो चैप्टर्स में कि क्या चीजें यहाँ पे जो है यहाँ से डिफरेंट है, ठीक है। तो आज फिर से मैं बताता हूँ आपके पाँच chapter, vice president, prime minister, central council of ministers. जब आप प्राइम मिनिस्टर पढ़ोगे तो उसी के साथ आप पढ़ना चीफ मिनिस्टर, जब आप सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पढ़ोगे उसी के साथ पढ़ना स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, और देखना अंतर क्या है, राइट। और इसके साथ आप polity playlist में आपको हेल्प करने के लिए लेक्चर देख सकते हो, लेक्चर पंद्रह देख सकते हो, it is for prime minister and chief minister. Lecture सोलह देख सकते हो, it is for union and state council of ministers. Lecture चौदह देख सकते हो फॉर वाइस प्रेसिडेंट। कल इसमें दोनों कवर किया, वाइस प्रेसिडेंट गवर्नर, तो कल हमने गवर्नर देख लिया था, आज आप वाइस प्रेसिडेंट का देख लो, ठीक है। ये जो लिंक है playlist का, ये लिंक है यहाँ पे, या फिर आप हमारे चैनल पे जाइए Prepp IAS, उसमें playlist पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली जो है आपको Prelims क्रैश कोर्स में polity की playlist लिख जाए, दिख जाएगी, ठीक है। तो वहाँ से ये लेक्चर्स आप देख सकते हो, ठीक है। अगेन कई लोग पूछते हैं कि क्या सिर्फ यही लेक्चर देखे, लक्ष्मीकांत नहीं पढ़े। देखो ये जो लेक्चर्स है सर्टेनली मैंने कोशिश की कि कॉम्प्रिहेंसिव वे में कवर करें, क्योंकि कई बार मेंस और Prelims के चीजों को डिफरेंशिएट करना पॉसिबल नहीं है, पर अगेन ये Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ज्यादा है, तो ये सर्टेनली आप देख लो, तो इससे आपको और कम टाइम, आपको पूरा फ्रेमवर्क समझ में आ जाएगा चैप्टर का, कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ जाएँगे और बहुत कम टाइम लगेगा आपको ये चैप्टर पढ़ने में, ठीक है। करंट अफेयर्स में अगेन आपके जो टारगेट रहते हैं सारे ऑलमोस्ट सेम है, डीएनए देखना ही देखना है, ओके, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ने, ओनली इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ने, और आई एम अज्यूमिंग कि आज आप जो मई polity सेक्शन, मई 2021 जो भी मंथली मैगजीन आप पढ़ रहे हो उसमें मई 2021 का polity सेक्शन आप आज खत्म कर दोगे, क्योंकि कल हम करेंगे जून, ठीक है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, थोड़ा मेहनत करके आज आप खत्म कर देना मई 2021 का। देखो ज्यादा नहीं, पाँच, छह या सात आर्टिकल्स हैं मई के महीने में, ठीक है, तो इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, दो तीन आर्टिकल एक दिन में पढ़ोगे, दो तीन आर्टिकल अगले दिन में, ठीक है, तो कर, कर लेना है आपको खत्म, ठीक है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट।
अगला आपको जो रिमाइंडर होता है जो आपको हमेशा ध्यान में रखना है, इवन करंट अफेयर्स पढ़ते वक्त भी ध्यान में रखना है, Previous Year Question प्लीज देखिए, Prelims के देखिए, और जो भी पढ़ो और Mains दोनों के देखने, और जो भी पढ़ो उसको रिलेट करो, syllabus में जो भी पढ़ो उसको भी रिलेट करो आप, ठीक है। और <clears throat> लास्टली कुछ ऑप्शनल में जरूर टाइम देना प्लीज, एक घंटा भी दे दोगे ना, वन आवर प्रॉपर वन आवर देना, अच्छे से पढ़ना चीजों को। और ऑप्शनल में जब पढ़ रहे हो कोई चैप्टर पढ़ने से पहले उसका syllabus अच्छे से देख लो, उसके क्वेश्चंस देख लो कैसे क्वेश्चंस आए, फिर वो चैप्टर पढ़ो, फिर फिर से क्वेश्चन देखो, ठीक है, सॉल्व करने की कोशिश करो। जब आप क्वेश्चंस देखोगे किसी चैप्टर के तो कुछ रिपीटेड थीम्स मिलेगी, तो कोशिश करना वो रिपीटेड थीम वाले क्वेश्चन तो आप जरूर कर लो, ठीक है। ये बहुत सिंपल एडवाइस लग रही है आपको, बट ट्रस्ट मी इसको फॉलो कर लोगे ऑप्शन में बहुत अच्छे मार्क्स आएँगे, ठीक है। एंड एटलीस्ट देखो यहाँ तो सेवन लिखा है, मैं तो बोलता हूँ एट आवर्स, बट अगेन अब आप सिक्स था पहले उसको सेवन कर दिया है, तो प्लीज कोशिश करो, but again eight hours is ideal that you should aim for, ठीक है। बाकी ये चीजें आप देख सकते हो, अगर आपके पास फ्री टाइम है या आपने पहले ही पढ़ रखा है और आपको बहुत कम टाइम लगता है वो चीजें कवर करने में, तो चीजें आप ये दे सकते हो। अगर आप एकदम बिगनर हो देन प्लीज डोंट वरी, अगर ये छूट भी जाता है आगे जाके आप ग्रेजुअली इसको पिकअप कर लोगे, ठीक है। बाकी mention your progress in the comments please. मैं देख रहा हूँ लोग कमेंट्स में अपना प्रोग्रेस मेंशन नहीं कर रहे हैं, तो please please it is a very very important part of this process कि आप अपना प्रोग्रेस जो है कमेंट्स में मेंशन करें। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये बहुत जरूरी है ना सिर्फ हमारे लिए बट आपके लिए भी। आप मेंशन करोगे अपना प्रोग्रेस तो आपको एक मोटिवेशन बनेगा इसमें। देखो छोटी सी चीज है but again this is an habit which could motivate you to complete your targets. ये ऐसी हैबिट है जो अगर आपने लगा ली तो इससे आप अपने टारगेट्स रेगुलरली कंप्लीट करो, क्योंकि आपको पता है कल को मेरे को रिपोर्ट एक तरीके से बताना है कहीं पे, ठीक है। तो ये छोटी सी चीज है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। Please do mention your progress in comments, ये हमें भी आपको ज्यादा हेल्प करेगा और हमें भी हेल्प करेगा। लास्टली कोई भी डाउट क्वेरी है you can ask us in comments. हो सकता है थोड़े डिले से आंसर करें, थोड़ा हम लोग, अ, यू नो थोड़ा कुछ चीजें चल रही हैं, राइट, हम नई नई चीजें ट्राई कर रहे हैं। कई चीज लोगों ने कहा है कि ऐप में इश्यूज और ग्लिचेस आ रहे हैं, तो प्लीज आप हमें बताइए ऐप में क्या भी इश्यूज आए, क्योंकि we are trying it, okay. आप जितना बताएँगे हमें, जितना अच्छा फीडबैक देंगे, हम उतना उस पर इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। Your feedback for our app is very valuable to us. Please give us as much, as much feedback as you can and we will try to improve. And please अगर कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे गड़बड़ होता है, uh, so see we are on, only beginning our app, ठीक है, we will gradually improve all that, ठीक है, वो सब हम ठीक कर लेंगे। आप अपना फीडबैक दीजिए, इससे हम ऐप को और बेटर बना सकते हैं, जिससे आपको ही फायदा होगा, ठीक है। और भी कोई डाउट है, गूगल डाउट फॉर्म जो डिस्क्रिप्शन में वो यूज कर सकते हो, ठीक है। ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आज की ले लो कल की ले लो, अगर आज की ना मिले तो कल की ले लेना, बात बराबर है, ठीक है। So this is it for this session and see you again tomorrow. Thank you very much.